हिंदी प्रोग्राम चमेली में मैं पूजा गुप्ता आपकी होस्ट आपका हार्दिक स्वागत करती हूँ। मैं आज आपसे मिलाने जा रही हूँ Laltu जी से, पर उनसे मिलाने से पहले मैं उनके लिए दो लाइनें कहना चाहूँगी। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता जनाब, पंखों से कुछ नहीं होता जनाब, हौसलों से ही उड़ान होती है, हौसलों से ही उड़ान होती है। शायद जो मैंने पंक्तियाँ कही वो भी पंक्तियाँ कुछ कम पड़ जाएं, इतनी वर्सेटाइल पर्सनालिटी से मैं आज आपका आत्मविभोर कराने जा रही हूँ। तो आइए मिलते हैं Laltu जी से। Laltu जी, आपका हार्दिक स्वागत है आज के हमारे चमेली कार्यक्रम में।
बहुत शुक्रिया आपका और शुक्रिया दूरदर्शन यादगिरी चैनल का और हमारे मित्र प्रवीण प्रणव जी और प्रोफेसर ऋषभ देव शर्मा जी का कि ये मौका हमें मिला। तो मुझे यकीन है कि आज की बातचीत से कविता के बारे में और ख़ास तौर से आज जिस तरह की कविता लिखी जा रही है इस बारे में कोई समझ हम आम लोगों तक पहुंचा पाएंगे।
जी जी जी।
जी
Laltu जी एक कवि हैं, एक कहानीकार हैं, पत्रकारिता करते हैं, विभिन्न भाषाओं में अनुवाद, बाल साहित्य, नवसाक्षर साहित्य आदि विद्याओं का लेखन, आप कई समकालीन संग्रहों में रचनाएं शामिल हैं आपकी। और उसके अलावा एक वर्सेटाइल पर्सनालिटी होने के के अंतर्गत ये ट्रिपल IT में एक साइंटिस्ट के बतौर पर वर्क करते हैं एज प्रोफेसर। तो एक बहुत ही बड़ी उपलब्धि है ये इनकी। मैंने जब आपका ये नाम सुना Laltu जी, इनका असली नाम हरजिंदर सिंह जी है, मैं आपको बता दूं श्रोताओं, इनका असली नाम हरजिंदर सिंह जी है, पर इन्हें प्यार से जो इनका साहित्य है उसमें इन्हें Laltu जी कहा जाता है। तो जब मैंने अनायास ही जब ये मुझे नाम आया Laltu जी, तो मेरे मन में जिज्ञासा हुई कि मैं उनसे पूछूं कि आपका ये नाम Laltu जी कैसे पड़ा?
हाँ, ये सवाल आमतौर से लोग मुझे पूछते हैं।
<laughs> जी जी।
मैं कोलकाता में जन्मा पला हूँ और मेरी माँ बांग्ला भाषी थी।
अच्छा।
और पिता पंजाब के थे।
ओह।
तो घर में जैसे आम बंगाली परिवारों में होता है, तो घर में जो नाम रखा गया था वो Laltu था।
जी जी। जी हाँ।
और जिस तरह जिस तरह के मोहल्ले में मैं पला वहाँ चूँकि बाकी सभी लोग बांग्ला भाषी थे, तो Laltu नाम ज़्यादा करीब लगता था।
जी जी। जी जी। ओके।
और बहुत कम उम्र से मैं लिखने लगा था। उस वक्त इतनी समझ नहीं थी कि कोई औपचारिक नाम होना चाहिए।
जी, जी। हम्म।
तो पहला कविता संग्रह, पहली कहानी भी जब पहली छपी तो Laltu नाम से छपी, तो फिर वही नाम रह गया और मैंने कभी इसको बदला नहीं।
जी, जी, जी। ओह! अच्छा, अच्छा।
बस।
आपने कभी ये नहीं सोचा कि Laltu शब्द जब एकदम प्रचार में आएगा, प्रस, प्रसार में आएगा तो इसका कैसा रहेगा? आपने कभी
नहीं, सुझाव आए हैं, कई बार बड़े रचनाकारों ने कहा है कि ये नाम सही जंचता नहीं है हिंदी में, पर मुझे लगा नाम से क्या मतलब, जो काम है वो देखा जाना चाहिए।
जी, जी। जी, जी। जी, जी। हाँ, हाँ, मेरा काम <laughs> ये बात तो सही है।
तो हाँ,
जी, आपने अभी कहा कि आपकी अ, माता बंगला थी और माताजी अ, पिताजी पंजाबी थे, तो ये कैसा रहा आपका बचपन का, कैसा रहा?
नहीं, बचपन में हम लोग घर में तो खिचड़ी भाषा बोलते थे। आ, मैं हिंदी माध्यम स्कूल में पढ़ा, मोहल्ले में बांग्ला बोलते थे सबके साथ, तो माँ बहुत पढ़ती थी, तो इस वजह से बचपन में मैंने बांग्ला साहित्य काफ़ी पढ़ा।
जी, जी। जी। हाँ। ओके। अच्छा।
और आम तौर से जो साहित्य के प्रति जो रुचि मेरी है वो माँ की वजह से ही बढ़ी।
ओके।
पिताजी भी पुराने जो गीत हैं पंजाबी में लिखे गए वो गाते थे कभी कभार, तो पंजाबी भी पढ़ी हमने, बांग्ला भी पढ़ी।
जी, जी, जी। जी, ओके। हाँ, हाँ।
तो हाँ,
तो ये तो बहुत ही अच्छा हुआ, सम्मिश्रण हो गया सभी भाषाओं का, आपको हिंदी भी आ गई, अंग्रेजी तो आती ही है, पंजाबी भी हो गया और बंगला भी हो गया, तो ये बहुत ही अच्छा सम्मिश्रण हो गया सभी भाषाओं का। सुना आप अनु, अनुवाद भी कर लेते हैं ना बहुत सारी भाषाओं में, तो ये भाषा बोलना एक चीज़ होती है, अनुवाद करना एक चीज़ होती है, और हम उसको किस तरह से लिपि में ढालते हैं वो एक अलग चीज़ होती है। तो बोल तो बहुत लोग लेते हैं कि हम बोल लें क्योंकि घर में बोला जा रहा है, हम बोल लेते हैं, बट जब वो लिखित तौर पे आती है तो उसका बहुत अलग हो जाता है नाप-तोल, तो वो आप कैसे मैनेज करते हैं?
नहीं, जाहिर है कि अनुवाद करना एक बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि जो मूल रचनाकार ने जिस तरह से अपनी बातें पेश की हैं, अनुवाद में बिल्कुल सही सही बातें उस तरह से नहीं रखी जा सकती।
जी, जी, बहुत मुश्किल, हाँ। जी। नहीं रखी जा सकती।
ख़ास तौर से कविता में ये दिक्कत बहुत ज़्यादा आती है।
हाँ, हाँ।
तो अनुवाद को लेकर अलग अलग ख्याल होते हैं लोगों के। कई लोग ये सोचते हैं कि अनुवाद करने से हमारी जो भाषा है, यानी कि जिस भाषा में हम अनुवाद कर रहे हैं वो समृद्ध हो रही है, ये एक नज़रिया है।
जी। हुँ, हुँ। जी, हाँ। जी। ओके।
मेरा नज़रिया हमेशा ये रहा है कि ऐसी सामग्री जो पाठकों के पास उपलब्ध नहीं है क्योंकि उनको मूल भाषा नहीं आती, वो सामग्री उपलब्ध करवानी है।
हुँ, हुँ।
तो इसलिए मेरा नज़रिया ये, ये रहा है कि अनुवाद में भाषा की सरलता पर जोर दिया जाना चाहिए और एक तरह की वैचारिक समझ है ये मेरी कि अगर लोगों तक वो अनुवाद सही ढंग से नहीं पहुंच पाया तो वो अच्छा अनुवाद नहीं होगा।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हाँ।
तो इसलिए मैं अनुवाद करते हुए भाषा की परंपराएं या जिस तरह के आग्रह होते हैं भाषा को लेकर, उनसे अलग रहकर मैं पाठक को अपने ध्यान में रखने की कोशिश करता हूँ।
जी, जी। जी, जी। हाँ, हाँ। हाँ। जब हम एक किताब लिखने का सोचते हैं तो हमारे मन में यानी बहुत सारे विचार आते हैं कि हमें कैसे लिखनी चाहिए, कहाँ से शुरू करना चाहिए। तो जब आपने अपनी पहली किताब लिखनी शुरू की, आपने पहला अपना आचरण किया कि मेरे को साहित्य की ओर रुझान हो रहा है, तो आपने उसको कैसे किया?
देखिए, मैं जैसे माहौल में पला हूँ, बंगाल में तकरीबन हर पढ़ा लिखा आदमी कभी ना कभी कोई कविता तो ज़रूर लिखता है।
जी।
और आ, हाँ, कहानी उपन्यास खूब पढ़ा जाता है बांग्ला साहित्य में।
<laughs> ये तो बात पहले ही पता चली। अच्छा।
और तो बचपन में मैं भी उसी तरह पढ़ता रहा और मेरा मन तो ये था कि मैं उपन्यास लिखूं, पर अब उस उतना वक्त तो कभी मिला नहीं, तो कहानियाँ मैंने लिखी हैं।
जी। जी। हम्म। ओके।
और कविता लिखने में एक सुविधा ये रहती है, हालांकि मेरे साथी कवि इस बात को बहुत पसंद नहीं करेंगे, ये सुविधा रहती है कि कविता पर आप लगातार काम कर सकते हैं। मतलब आपको एक सिटिंग में कोई दो घंटों की ज़रूरत नहीं है।
जी जी।
आपने कभी आधे घंटे में भी कुछ लिख लिया, हाँ लिख लिया, उसके बाद आप महीनों सालों तक उस पर काम कर सकते हैं।
हाँ, जैसे भाव आए वैसे ही लिख लिया। जी हाँ।
पर कहानी उपन्यास लिखने के लिए तो आपको लंबी फुर्सत चाहिए। <laughs> फुर्सत क्या मतलब, वही आपका काम है, आप हाँ वो बैठना पड़ेगा।
हाँ, सुदृढ़ होके बैठना पड़ेगा। जी।
तो इसलिए आ, हमारे जैसे लोग जो मुख्य तौर पर कोई और काम कर रहे हैं, हमारे लिए कहानी उपन्यास लिखना ज़रा मुश्किल हो जाता है।
जी जी।
तो अगर कविता की रुचि हो तो कविता लिखना ज़्यादा आसान लगता है।
जी।
हालांकि कविता पर भी बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बार बार काम करना पड़ता है।
बहुत करनी पड़ती है, यस, बहुत मेहनत तो करनी पड़ती है।
जी
जब हम एक किताब लिखते हैं तो जब हम नया स्टार्ट करते हैं तो हमें किस बातों का ध्यान रखना चाहिए?
हाँ हाँ, देखिए, जब हम आ, हमारा तजुर्बा कम होता है, उम्र कम होती है, तो ऐसा लगता है जैसे हम अपनी बात कुछ कहना चाहते हैं कह दें, वो उसका दबाव हमारे ऊपर ज़्यादा होता है।
जी। जी हाँ। हाँ। जी जी जी।
हम इस बात को लेकर इतने सचेत नहीं होते कि हम जिस तरह से लिख रहे हैं उसमें शब्दों को सही ढंग से रखा गया है या नहीं, भाषा सही ढंग से साधी गई है या नहीं, इतना ध्यान हम नहीं रख पाते।
हम्म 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 हम्म। जी जी। हम्म हम्म। जी हाँ।
बहुत सारे लोग रखते हैं, बहुत सारे लोग बड़े कम उम्र से ही काफ़ी मैच्योर होते हैं, पर उसके लिए फिर संगत चाहिए, बड़े रचनाकारों की संगत चाहिए।
हम्म, करेक्ट करेक्ट।
वो सिखाते हैं, हम सीखते हैं। तो मुझे ऐसी संगत मिली नहीं, तो मुझे अपने आप संघर्ष करते हुए सीखना पड़ा है, समझना पड़ा है कि बेहतर कैसे लिखा जाए।
गाइडेंस चाहिए। हम्म हम्म। हम्म, ओके। हम्म
तो उसकी अपनी सीमाएं रही हैं, पर ज़रूरी बात तो ये है कि आप देखिए, लिखा तो बहुत कुछ जा रहा है और जो भी लिखा जा रहा है अच्छा है, अपने तई वो अच्छा है, पर नया कुछ लिखना, साहित्य में जगह बनाना, इसके लिए आ, कुछ अलग तरह का होना, या तो वो फॉर्म अलग हो या उसका कंटेंट अलग हो, यानी रूप और कथ्य दोनों में एक तरह का नयापन होना ज़रूरी है।
हम्म। जी जी। हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म। यस। जी जी। हम्म हम्म हम्म।
अगर वो नहीं होता है तो चाहे जितना भी अच्छा लिखा गया हो, वो आ, उसकी कीमत इतनी नहीं होती है ना, वो आ, इतना वैल्यूबल नहीं होता वो।
उसका बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये बात तो जहन में रखनी ज़रूरी है कि हम नया कुछ लिखना चाहते हैं तो दूसरों से अलग कुछ हमें लिखना है।
जी। हट के लिखें, हट के लिखें।
बिल्कुल हाँ
एक चीज़ ये है, जैसे अब आपने कहा आपको आपके माताजी से साहित्य की प्रेरणा मिली, आप साइंटिस्ट भी तो हैं, अब ये साइंटिस्ट की प्रेरणा कहाँ से मिली?
जी।
देखिए, हमारे वक्तों में ख़ास तौर से जैसे माहौल से हम लोग आते हैं, मैं एक सामान्य निम्न मध्य वर्ग परिवार से हूँ।
जी।
मेरे पिताजी सरकारी ड्राइवर थे, तो हम हम लोगों के पास इतने विकल्प नहीं थे कि हम चुन सकें, और विकल्प होते भी नहीं थे।
ओके। ओके। जी। हम्म।
तो आप पढ़ते जा रहे हैं और उसके उस ज़माने में अभी भी ऐसा ही है, लोग ये मानते थे कि हाई स्कूल में अगर आपने विज्ञान पढ़ा तो अगर आप अच्छे स्टूडेंट हैं तो आप विज्ञान पढ़ेंगे।
जी। हाँ करेक्ट।
मेरी रुचि हमेशा से ही गणित और साहित्य में थी, पर और वैसे भी गणित पढ़ने के लिए आपको विज्ञान के कोर्स लेने पड़ते, मतलब ऐसा ही था।
ओके। हाँ हाँ, तब ऐसे ही सिनेरियो था, यस।
मैं बंगाल में, हाँ बंगाल में हायर सेकेंडरी में ऐसा ही था कि आपको Physics, chemistry, mathematics, biology ये चीज़ें पढ़नी पड़ती।
जी, okay.
तो इस तरह से पढ़ा हमने। उसके बाद फिर बीएससी, फिर एमएससी, एक तरह से एक लकीर पे चलते रहने का एक मतलब एक तरह से ये कहिए कि विकल्प हमारे पास थे नहीं, हम बस करते गए।
जी। ओके। हम्म हम्म हम्म। जी।
ये अलग बात है कि जो कुछ भी हमने किया अच्छा किया और वजीफ़े मिले, और नहीं तो मैं पढ़ भी नहीं पाता, यहाँ तक नहीं पहुँच पाता।
जी। हम्म हम्म। जी।
पर जिस तरह आज हम बच्चों को बतलाते हैं कि अपनी रुचि के मुताबिक विषयों को चुनो और अप, बिल्कुल अपना जहन और अपना दिल जो भी आप कर रहे हैं उसमें होना चाहिए, इतना प्रिविलेज हमें नहीं मिला।
हम्म। जी। हम्म हम्म। जी, गाइडेंस देते हैं। हम्म, यस। ओके।
तो <laughs> हम बस करते चले और संयोग से जो कुछ किया सही किया।
हाँ। जी, जी। मैं यहाँ आपको एक बात बताना चाहूँगी। Laltu जी बचपन से ही, जैसे इन्होंने कहा, एक निम्न वर्ग से हैं। ये हर वक्त हर क्लास में डिस्टिंक्शन में ही आए हैं और इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई अपनी लगन से स्कॉलरशिप के थ्रू ही की, जो कि एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। साहित्य में भी इनकी रुचि रही और साइंटिस्ट में भी रही, और अपने पारिवारिक जिस परिस्थितियों में थे उस परिस्थितियों में इन्होंने इतना अच्छा अपना करियर का ग्रोथ किया है, वर्सेटैलिटी बनाई है। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि है। ये हम सब के लिए एक सीख है जो हमें अपने जीवन में उतारनी चाहिए। विज्ञान और सामान्य समझ और मानविकी में विश्व दृष्टि की आप किस दृष्टि से देखते हैं और मानविकी शब्द का अर्थ क्या है?
देखिए, विज्ञान ज्ञान प्राप्ति का एक खास तरह का एक तरीका है। आमतौर से जैसे स्कूलों में हमें कहा जाता है ना कि क्रमबद्ध ज्ञान है, तो ये बड़ी सामान्य सी समझ है। असल में आज जिसे हम विज्ञान कहते हैं वो तो आधुनिक विज्ञान है। आ, हमारे यहाँ पारंपरिक विज्ञान रहा है, दक्षिण एशिया में रहा है, चीन में रहा है, अरब में रहा है, पर उससे बिल्कुल अलग है जो आधुनिक विज्ञान है। और ख़ासतौर से पिछली सदी में इसको लेकर बहुत दार्शनिक बहस हुई है कि विज्ञान है क्या।
हम्म हम्म।
तो विज्ञान का एक तार्किक ढांचा होता है, तो सिर्फ आ, कोई खोज कर लेना अपने आप में विज्ञान नहीं होता।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म
एक पूरी एक सामुदायिक समझ है, एक वैज्ञानिक समाज है जो तय करता है कि कोई खोज वैज्ञानिक है या नहीं है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म
जो मानविकी है वो फ़र्क उसमें यह है कि जो मानविकी में भी दो तरह की चीज़ें हैं। एक तो है जिसको आप मानव विज्ञान कह सकते हैं, जिसमें मान लीजिए समाजशास्त्र है या राजनीति विज्ञान है या अर्थशास्त्र है।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
दूसरा है जो भाषा और साहित्य, संगीत, कलाएं जो हैं, हाँ?
हम्म,
तो कलाओं में जो जिस तरह के तर्क विज्ञान में होते हैं, कलाओं में उनका महत्व नहीं होता, या यूं कहिए कि उनका महत्व कम होता है।
हम्म। हम्म।
कलाओं में प्रेरणा, एक तरह की आध्यात्मिक सोच, समझ, इन चीज़ों का महत्व अलग होता है। सौंदर्य के बारे में कला में जिस तरह की समझ है, विज्ञान सौंदर्य के बारे में उस तरह की बात नहीं करता। विज्ञान हमें ये नहीं बतलाता कि नैतिक रूप से क्या सही है क्या गलत है।
हम्म, हम्म।
आपने हिरोशिमा पर बम <laughs> गिराना है नहीं गिराना है, ये विज्ञान का सवाल नहीं है, ये राजनीति विज्ञान का, नैतिकता का सवाल है जिसके बारे में लोगों को सोचना है, समाज को सोचना है।
जी, जी।
हालांकि ऐसा कहकर वैज्ञानिक अपनी जिम्मेदारी से छूट नहीं सकते, पर ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है।
हम्म, हम्म।
पर जो मानव विज्ञान जिसे हम कहते हैं या ह्यूमन साइंसेस, मानव विज्ञान मतलब एंथ्रोपोलॉजी नहीं, जो ह्यूमन साइंसेस है जिसमें एंथ्रोपोलॉजी भी आ जाता है, मानव शास्त्र आप कह लीजिए, उनमें लगातार वैज्ञानिक पद्धति का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है, यानी कि उसी तरह के तार्किक ढांचों का इस्तेमाल बढ़ता जा रहा है जैसे विज्ञान में है।
जी। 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 हम्म। हम्म, हम्म।
गणित का इस्तेमाल बढ़ रहा है, जो आंकड़े हैं, आंकड़ों को हम किस तरह से समझें, ये चीज़ें जैसे पहले सौ साल पहले या दो सौ साल पहले जैसे लोग देखते थे, उससे अभी बहुत बड़ा फ़र्क आया है कि हम कैसे देखते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
कंप्यूटर का इस्तेमाल बढ़ रहा है, तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है जो कलाओं में, यानी कि साहित्य, संगीत या कला, चित्रकला आदि में जिस तरह से चीज़ों को देखा जाता है, उसमें आप वैज्ञानिक या पद्धतियों का या तकनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जैसे सिनेमा में बहुत सारी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल होता है, पर सिनेमा अपने आप में एक कला है, है ना?
हम्म, हम्म। जी हाँ। हम्म, हम्म। जी।
या चित्रकारिता में कैसे रंग आप इस्तेमाल करेंगे उसका एक अलग विज्ञान हो सकता है, पर रंग कौन सा रंग करना है, कहाँ रंग देना है, ये कला है।
जी, जी। जी। जी।
तो ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है, पर एक विश्व दृष्टि तो ज़रूर होती है।
हम्म। जी।
कला और विज्ञान दोनों अपने ढंग से हमारे ऊपर जो मूल्यों का आवरण थोपा जाता है समाज के द्वारा या दूसरे समकालीन जो तमाम धाराएं हैं, उस आवरण को तोड़ती हैं।
जी। जी।
विज्ञान भी, मतलब ये विधाएं जो हैं, विज्ञान और कला, ये उस आवरण को एक तरह से उस आवरण को हमारे ऊपर से हटाती हैं।
जी, जी। जी। जी।
हम आ, आ, सही ढंग से चीज़ों को देख सकते हैं, हम एक आलोचनात्मक रवैया अपना सकते हैं।
जी।
ये कला भी हमें सिखाती है, विज्ञान भी हमें सिखाता है, दोनों के तरीके अलग हैं।
जी। हम्म, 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 हम्म। सही है। मैं आपका एक आर्टिकल पढ़ रही थी, अक्टूबर 23 का था, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का था, क्योंकि आप जो सामान्य गतिविधियां हैं जो आजकल चलता है उस पर भी आप आर्टिकल्स लिखते हैं। तो आजकल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का दौर है, काफ़ी चलता है, तो आप इसके बारे में क्या कहेंगे?
<laughs>
नहीं, आमतौर से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लोग ये समझते हैं जैसे कोई रोबोट बना लेना, या जैसे कोरोना के वक्त क्या हुआ था कि चूँकि चूँकि घर में सफाई का सारा काम हम लोगों को खुद करना पड़ता था, तो छोटी-छोटी रोबोट मशीनें जो बनी थी घर की सफाई वगैरह के लिए, वो आम हो गई थी।
जी। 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 हाँ। जी।
तो आमतौर से लोग इसी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस समझते हैं।
जी।
या मान लीजिए ऐसी मशीनें कि आप मान लीजिए तेलुगु में मुझसे बात कर रही हैं और अगर मुझे तेलुगु नहीं आती तो मैं मशीन के ज़रिए देख लेता हूँ कि उसका हिंदी क्या होगा, और फिर मैं हिंदी में कहूँ और आप उसको तेलुगु में देख लें।
हम्म। हम्म। जी।
आमतौर से लोग इसी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहते हैं।
जी।
पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो सबसे बड़ा सवाल है वो ये है कि एक मशीन में वो चेतना कैसी लाई जाए जो कि मानव इंसान के जहन में जो है, मानव मस्तिष्क में जो चेतना है, उस चेतना को हम एक मशीन में कैसे लाएं।
जी। जी।
ये सबसे बड़ा सवाल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का और शुरू से रहा है।
जी, जी। जी।
तो दो पक्ष हैं, एक है टेक्नोलॉजी और कॉर्पोरेट सेक्टर या बिजनेस का सवाल है कि नई मशीनें कैसी बनाई जाएं, मार्केट में कैसे भेजा जाए, लोगों को सहूलियत कैसे हो और लोग खरीदें इन मशीनों को और आगे बढ़े टेक्नोलॉजी।
जी। हम्म, हम्म। जी। जी।
दूसरा है जो बिल्कुल बुनियादी सवाल है, जो दर्शन के सवाल हैं, विज्ञान के सवाल हैं कि चेतना क्या है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
चेतना महज एहसास या जो हमारे ऐन्द्रिक जो एहसास हैं महज वो नहीं है, उससे अलग कुछ है।
जी। हम्म, हम्म।
वो क्या चीज़ है, इसको लेकर बहुत शोध हो रहा है, बहुत काम हो रहा है।
जी।
तो हमारी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को लेकर जो आ, हमारे मन में जो सवाल उठते हैं वो विज्ञान पक्षी सवाल है, जहाँ चेतना के सवाल ज़्यादा अहम है और जो इंजीनियर्स होते हैं उनके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण ये होता है कि नई मशीनें कैसे बनाएं, है ना, नए नई ड्रोन कैसे बने, ये उनके लिए ज़्यादा अहमियत रखते हैं।
अच्छा। हम्म, हम्म। <laughs> जी। जी। जी, जी। दर्शकों, हम अभी लौटते हैं कुछ समय के बाद और हम फिर से अपना फिर से वार्तालाप अपनी चालू रखेंगे Laltu जी से। मिलते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद। आपका एक बहुचर्चित आर्टिकल भी था, हर कहीं समाज की घुसपैठ। हाँ, हर कहीं समाज की घुसपैठ की चार लाइनें मैं लिख के लाई थी, ये हमारे दर्शकों के साथ साझा करना चाहूँगी।
अच्छा।
Look at earth crust, look at earth crust, oceans air life cool, a trivial speck, an afterthought, but all we go, so here we are simple and meek. Now how do we get through the rest of the week? ये आपका इस आर्टिकल के बारे में कुछ बताइए आप।
देखिए, ये एक कविता की लाइनें हैं जो एक जियोफिजिसिस्ट ने लिखी थी कोई तकरीबन 25 साल पहले।
जी। जी। जी।
एक पत्रिका है फिजिक्स टुडे जो इंस्टीट्यूट ऑफ फिजिक्स यूएसए में है, उसमें ये कविता छपी थी।
हम्म।
बहुत लंबी कविता है।
जो विज्ञान के इतिहास के बारे में बताती है कि पहले बड़ा धमाका हुआ, फिर कायनात बनी, फिर उसके बाद धीरे धीरे अणु परमाणु वगैरह बने, फिर धरती बनी वगैरह।
जी। हाँ, हाँ।
आखिर में जाके ये सवाल है कि देखो ज़मीं को देखो, आ, किस तरह की ज़मीं है, इतना कुछ जान लिया हमने, and then here we are you know simple and meek, and how do we spend the rest of the week.
जी। हम्म, हम्म। Yes.
इतना कुछ जान लेने के बाद भी हमारे लिए ये सवाल खड़ा है कि अगले दो चार दिन हम कैसे गुजारें। तो एक तरह से जाने अनजाने, वो तो वैज्ञानिक थे, प्रोफेसर एंडरसन थे, जाने अनजाने वो विज्ञान की एक आलोचना सामने रख रहे हैं कि विज्ञान कुदरत को जानने का एक तरीका भले है, पर विज्ञान से सारे सवाल हल हो जाएं ऐसा कुछ नहीं है।
जी। हम्म। हम्म। जी। जी।
जो इंसान की जो बुनियादी बेचैनियां हैं कि हम कैसे समझें कायनात को, कायनात में हमारी जगह क्या है, मैं हूँ कौन, किसने बनाया मुझे, इस तरह के जो बुनियादी सवाल हैं वो सवाल अभी भी रह जाते हैं और हम कहीं ना कहीं अपने आप को बिल्कुल बेबस महसूस करते हैं।
जी। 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 हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये वो बात थी।
अच्छा।
जहाँ तक समाज की घुसपैठ का सवाल है, आ, मतलब बड़े पैमाने पे तो खैर एक मतलब जो दार्शनिक पैमाने पे वो एक अलग बात है, पर जो आम बात है वो ये है कि आज हर कहीं हम देखते हैं कि इंसान जो कुदरत जिस तरह से इंसान को बनाता है कि हम बचपन से ही हम चीज़ों को जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं।
जी। हम्म, हम्म।
एक बिल्कुल नवजात बच्चा जो होता है वो एक तरह से बहुत बड़ा विज्ञानी होता है, क्योंकि हर चीज़ों को कागज़ फाड़ रहा है, वो कहीं तस्वीर बना रहा है, पर समाज हमेशा उसको रोकता है।
हम्म, हम्म। जी। जी।
और बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है उसके अंदर का जो वैज्ञानिक है वो लगातार ख़त्म होता जाता है और आगे चलकर वो महज एक मशीन सा बना रह जाता है कि उसे समाज की तमाम हिदायतों को उसको मानना पड़ेगा, ये सही नहीं है, ये गलत है, आप ये नहीं कर सकते, वो नहीं कर सकते।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
और इस तरह से वो एक आ, मतलब वो जन्मा आज़ाद है, है ना, वो बहुत प्रसिद्ध लाइन है शायद रूसो की है कि man is born free but in chains everywhere.
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो वो लगातार वो कैद होता रहता है तमाम सामाजिक जो कायदे कानून हैं।
हम्म। जी।
तो समाज की घुसपैठ के इस पक्ष को लेकर मैं ज़्यादा परेशान रहता हूँ, पर वैसे इसके दार्शनिक पक्ष भी हैं।
अच्छा। जी, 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 जी। आपने 1000 से भी अधिक कविताएं लिखी हैं और बहुत सारी इनमें प्रकाशित भी हुई हैं। तो आपकी पसंद की कोई कविता?
हाँ, तो मैं अपने संग्रह तो लेकर आया हूँ, तो उनमें से कुछ कविताएं तो ज़रूर मैं पढ़ना चाहूँगा।
जी। जी।
तो ये पहली कविता, ये मेरा एक संग्रह दो तीन साल पहले आया था, कौन देखता है कौन दिखता, ये लखनऊ के एक परिकल्पना प्रकाशन से आया है।
अच्छा। Okay, okay.
तो इसमें एक कविता है, उगना है।
उगना है, अच्छा।
उगना है जहाँ बंजर है, ना हवा ना धूप ना पानी है, बेहवा बेहया लहलहाना है।
वाह, बहुत खूब।
उगना है जहाँ बंजर है, ना हवा ना धूप ना पानी है, बेहवा बेहया लहलहाना है। अंधेरे से रोशनी खींचनी है, पत्थरों से पानी निचोड़ना है, हर हाल में उगना है कि वह बीज है।
ओह वाह, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब है ये लाइन।
जी।
अधूरी रहना कविता की नियति है जो इस वर्ष प्रकाशित होने वाली है आपकी।
जी। जी।
वैसे तो बहुत सारे पाइपलाइन में आपके जुड़े हैं कि काफ़ी सारे प्रकाशित होने वाले हैं, तो इसके बारे में कुछ बताइए ना आप।
जी, ये अधूरी रहना कविता की नियति संग्रह की पहली कविता है। मैं उसे पढ़ दूं, उसके बाद आप चाहें तो बात कर सकते हैं।
जी। जी, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो इसका शीर्षक है कविता की नियति।
जी।
आगे बढ़ती कविता में मैं नहीं था, वह जवान मोर अपने सारे रंग लिए मौजूद था।
हम्म। हम्म।
मैं सामने आया तो वो घबराया, थोड़ी देर में लंबी उड़ान भरी, इतनी कि जितनी मैंने सोची न थी।
हम्म।
कवि सामने आ ही जाता है, अधूरी रहना कविता की नियति है।
जी। अरे वाह, बहुत खूब।
कवि को अपनी कविता की व्याख्या नहीं करनी चाहिए, इसलिए मैं इस पर कुछ कहना नहीं चाहता, पर अगर आप कुछ पूछना चाहें तो ज़रूर मैं जवाब में कुछ कह दूँगा।
नहीं, बताइए ना इसके बारे में कुछ बताइए ना आप।
नहीं, इसमें कहने की ये कोशिश है कि ख़ास तौर से जब हम पहले लिखना शुरू करते हैं, जब इतना तजुर्बा नहीं होता ज़िंदगी का, तो हमें लगता है जैसे कविता में ना कुछ बात कह देना ही कविता का मकसद है।
जी। जी।
हाँ, पर हमेशा ऐसा नहीं होता।
हम्म हम्म। जी।
बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसमें बिल्कुल साफ-साफ बात कही जाती है। जैसे हम लोग जब जनगीत गाते हैं, हम सामाजिक बदलाव के लिए, समाज में सुधार के लिए, या मान लीजिए भजन है या गीत हैं, तो उसमें साफ-साफ बात की जाती है।
हम्म हम्म। हम्म। जी।
पर जैसे मैंने बतलाया था, कविता बड़े सूक्ष्म ढंग से हमारे ऊपर जो मूल्यों का आवरण है उसको तोड़ने का काम करती है।
हम्म हम्म। जी।
ये कविता का धर्म है, एक तरह से कविता की शर्त है ये।
हम्म हम्म। जी। जी।
तो इसमें मैंने कोशिश ये की है कि आ, कहीं ना कहीं कविता में कुछ अधूरा रह जाता है।
हम्म हम्म।
कवि चाहता है कि वो कुदरत को देखे, जिस जैसे इसमें मोर की बात आती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
मोर जो है ऐसा पंछी है, जब वो पंख फैलाता है तो सतरंगी आ, मतलब उसके पंख हैं, तो उसको देखकर कोई भी कहेगा कि कुदरत लाजवाब है वगैरह।
हम्म। जी। जी।
पर जैसे ही कवि सामने आ जाता है, कहीं ना कहीं कुदरत के साथ एक मुठभेड़ होती है उसकी, एक हस्तक्षेप होता है, और फिर वो चीज़ वो रह नहीं जाती है।
जी। जी। हम्म
वो हस्तक्षेप अगर नहीं रहा हो तो वो चीज़ जैसी होनी चाहिए वो एक अलग बात है, कुछ अलग ही है, जिसे हम बखान नहीं कर सकते।
जी। हम्म
बखान करते ही उसको हम सीमित कर देते हैं, उसको हम कैद कर देते हैं लफ्ज़ों में, अल्फाज में कैद कर देते हैं।
हम्म हम्म। जी। जी। हम्म
तो मेरी कोशिश है इस बात को कुछ आ, किसी तरह कह पाने की। अब कामयाब हो पाया हूँ नहीं, ये मुझे नहीं मालूम।
जी। नहीं नहीं, आप तो बहुत कामयाब हो पाए हैं, उसमें कोई संशय है ही नहीं। जब आपने मोर की बात कही तो मोर की दृष्टि तो कवि की परिकल्पना से तो मोर का बहुत ही अलग व्याख्यान हो जाएगा, है ना? जबकि एक सामान्य इंसान और मोर कवि का काफ़ी अलग सामंजस्य हो जाएगा। तो इसके बारे में क्या कहते हैं आप?
जी, जैसे इसमें था कि मोर एक लंबी उड़ान भरता है।
जी।
अब कभी जब कभी क्या कोई भी इंसान, चाहे वो बच्चा हो या हमारे सबके अंदर में जो बच्चा है जो कुदरत को देखना चाहता है, हम किसी भी सुंदर चीज़ को देखना चाहते हैं, उसके साथ एक तरह से आत्मीयता हम बनाना चाहते हैं, हम उसके साथ एकात्म होना चाहते हैं, है ना, हम उसका हिस्सा बनना चाहते हैं कि सुंदर है, खूबसूरत है, पर हम नहीं बन पाते।
जी। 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 हम्म। जी। हम्म।
मैं वहाँ जाता हूँ और मोर मुझे देखकर घबराता है, उड़ जाता है।
जी।
तो वो जो एक एक बेचैनी और एक तलाश है सौंदर्य की, खूबसूरती की जो तलाश है, जो हमेशा से चिरंतन रही है इंसान के जहन में कि मैं कुछ पाना चाहता हूँ जो खूबसूरत है, आ, वो तलाश अधूरी रह जाती है, उसको हम आ, पूरा नहीं कर पाते।
हम्म। जी जी जी। हम्म। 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 जी। जी। आपने एक लेख लिखा है, पाठकों ने मुझे सराहा है और आलोक आलोचकों ने मेरी निंदा की है, तो इसका क्या, क्या है?
नहीं नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि निंदा की है, मैं हाँ नज़रअंदाज किया है, नज़रअंदाज, हाँ ये तो है।
नज़रअंदाज किया है, नज़रअंदाज किया, हाँ, नज़रअंदाज किया है।
देखिए, किसी भी पेशे की तरह लेखन भी ना अपने आप में एक बहुत कॉम्पिटिटिव एक प्रोफेशन है और आ, किसी भी पेशे में आजकल ख़ास तौर से सफल होने के लिए एक तरह की नेटवर्किंग की ज़रूरत है, आपको लोगों के साथ मिलना पड़ता है, लगातार बातचीत करनी पड़ती है।
जी। हम्म।
एक तो चूँकि मैं विज्ञान पढ़ता पढ़ाता रहा हूँ तो इसलिए हिंदी साहित्य के लोगों के साथ बहुत ज़्यादा राब्ता नहीं रख पाया हूँ, चाहे मैं रखना चाहता हूँ पर नहीं कर पाया हूँ, क्योंकि एक प्रोफेशनल वो दूरी रह जाती है, क्योंकि मेरा मुख्य काम कुछ और है।
हम्म। जी। हम्म।
दूसरी बात, एक दूरी भी रही है, एक भौगोलिक दूरी रही है। पहले मैं कई सालों तक चंडीगढ़ में रहा, अब मैं हैदराबाद में रहा हूँ।
हम्म।
तो चूँकि हैदराबाद, हालांकि यहाँ हिंदी साहित्य से जुड़ी संस्थाएं हैं, यूनिवर्सिटीज़ में हिंदी विभाग हैं, पर जैसा उत्तर भारत में हिंदी इलाकों में जिस तरह का माहौल होगा साहित्य का, जाहिर है वो यहाँ नहीं हो सकता।
जी। जी। जी।
और दूसरी बात ये भी है कि हमारे यहाँ लंबे समय से एक बहुत ही बनावटी एक भेद बना दिया गया है हिंदुस्तानी ज़बान में, हिंदी उर्दू हिंदुस्तानी, इसमें दरारें पैदा की गई हैं।
हम्म। जी।
तो इसलिए जो उर्दू का जो समाज है, जो यहाँ पर कहीं कहीं ज़्यादा सक्रिय है हिंदी के बनिस्बत, वहाँ भी हम कोई पहचान नहीं बना पाए हैं।
हम्म।
तो उसकी वजह से ये तकलीफ़ मुझे हमेशा ज़रूर रही है कि जो तन तनकीद जो लोग करते हैं, जो आलोचना करते हैं, उन्होंने मेरे काम को आ, शायद आ, उनकी नज़र में नहीं आया या शायद उन्हें अच्छा नहीं लगा।
जी।
तो ये तकलीफ़ ज़रूर रही है कि मैं उनसे सीख नहीं पाया हूँ। तो इसलिए मैंने कहा है कि उन्होंने मुझे नज़रअंदाज किया।
जी।
पर ये नहीं कि उन्होंने मुझे निंदा की, ऐसा नहीं मैं मतलब कहीं कहीं हुआ है, ऐसा नहीं कि बिल्कुल निंदा नहीं हुई, कहीं कहीं निंदा भी हुई है, पर आ, वो मैं जिक्र नहीं कर रहा।
नहीं, नहीं। जी।
ये तो आलोचक का काम है कि वो बिल्कुल आ, क्या कहते हैं, बिल्कुल बिना किसी आग्रह के साथ बिल्कुल चोट करें रचनाकार पे, तभी तो रचनाकार सीखेगा, नहीं तो लिखने वाला सीखेगा कैसे, अपने उसका लेखन बेहतर कैसे होगा।
जी। हम्म, हम्म।
तो बेहतरी के लिए बहुत ज़रूरी है कि आलोचना हो।
हम्म, हम्म। मैं आपका एक कविता संग्रह देख रही थी, हरे से रहा उसका बदन। ये I mean आपका शीर्षक कैसा है और इसके बारे में कुछ बताइए आप।
हरे से भरा था उसका बदन।
जी।
हालांकि ये कविता तो खैर इसमें बहुत सारी दूसरी बातें आती हैं, लिखते हुए वो बात नहीं आती जहाँ से ये शीर्षक मैंने लिया है।
जी। <laughs> जी।
ये शीर्षक मेरे दिमाग में इस तरह से आया कि एक बार मैं वैसे ही अपने कैंपस में चल रहा था तो एक बड़ा सा गिरगिट, काफ़ी बड़ा सा और बिल्कुल हरा था वो, और वो सड़क पार कर रहा था और सड़क पार करते हुए बीच में रुका और उसने गर्दन उठाई और मेरी तरफ देखा उसने।
हम्म, हम्म। अच्छा। जी।
मैंने ऐसा जानवर पहली बार देखा। हालांकि मैंने दूसरी किस्म के गिरगिट देखे हैं जो छिपकलियों जैसे होते हैं, बड़े होते हैं, पर ये गिरगिट भी नहीं था।
हम्म। जी।
इसको मैं क्या कहूँ मुझे नहीं पता। यूँ चल रहा था वो और उसने मेरी ओर देखा और जिस तरह से वो सड़क के बीच खड़े होकर देखता रहा मुझे, मुझे बहुत अच्छा लगा।
ओके।
मुझे लगा कि एक तरह की हिम्मत है उसमें।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और मैंने उस कविता में जिक्र किया है कि वो हारी हुई फ़ौजों का आखिरी सिपाही बन सड़क पर खड़ा था। हालांकि उस कविता को पढ़ने से आपको ये पता नहीं चलेगा कि मैंने एक जानवर को देखकर ये लिखा है, पर अभी जिस तरह का माहौल है, हम लोग जो चाहते हैं कि हर जगह इंसान को पूरी आज़ादी मिले, उसे कुदरत ने जो काबिलियत दी है उसको पूरा करने के लिए पूरी आज़ादी मिले, उसके ऊपर किसी तरह का बंधन ना रहे, इस लड़ाई में हम लोग अक्सर हारते रहते हैं, क्योंकि समाज और समकालीन राजनीति इतनी ज़्यादा हावी है हमारे ऊपर कि हम लोग इंसान की बुनियादी आज़ादी को कहीं पीछे छोड़ आते हैं।
हम्म, हम्म। जी। जी।
तो इस, इस प्रसंग में मैंने लिखा है कि वो देखकर ऐसा लगा जैसे हारी हुई फ़ौजों का आखिरी सिपाही बनकर वो खड़ा है, है ना, उसमें इतनी हिम्मत है।
जी।
तो मुझे लगा कि हम लोगों के अंदर कहीं ना कहीं उस तरह का कोई सिपाही मौजूद है।
हम्म।
हम सब चाहते हैं कि हम लड़ते रहें, संघर्ष करते रहें एक बेहतर समाज के लिए, बराबरी के समाज के लिए, सबको बेहतर सुविधाएं मिलें, इसके लिए हम लोग संघर्ष करते रहें।
जी। जी। जी।
तो ये प्रेरणा मुझे उससे मिली, तो इसलिए वो शीर्षक जो है, हरे से भरा था उसका बदन।
अच्छा। कोई लकीर सच नहीं होती।
हाँ, कोई लकीर सच नहीं होती, उसमें से।
कोई लकीर सच नहीं होती, ये भी I mean आपके जो शीर्षक हैं बड़े थोड़े अलग से हैं।
हाँ देखिए, हमारे बीच लकीरें बनाई जाती हैं ना, तरह तरह की लकीरें हैं, हर वक्त सारी दुनिया में जंगें लड़ी जा रही हैं, पर असल में ख़ास तौर से विज्ञान से हमें ये पता चलता है कि इंसान और इंसान में कोई फ़र्क नहीं है।
जी, जी। जी। हम्म। जी, जी।
पहले तो हम ये इसे एक मुहावरे की तरह, एक जुमले की तरह कहते थे, अब हमें ह्यूमन जीनोमिक्स रिसर्च से ये पता है कि आप चाहे अफ्रीका से कोई इंसान ले लें और हमारे यहाँ से कोई इंसान ले लें, हमारा जो जो जेनेटिक स्ट्रक्चर है, जो जीनोमिक्स है, उसमें निन्यानवे प्रतिशत तकरीबन एक जैसा है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो हम एक ही जैसे इंसान हैं और इंसान हर जगह जब उसे तकलीफ़ होती है और रोता है, जब वो खुश होता है वो हंसता है, हर जगह एक ही जैसा है। हर जगह माँ बाप चाहते हैं कि उनके बच्चे पढ़ लिख जाएं। हर जगह इंसान की ज़रूरतें ये हैं कि अच्छी तरह खा पी सकें, सही जगह पे रह सकें। तो इंसान और इंसान में कोई फ़र्क तो होना नहीं चाहिए, पर ये लकीरें खींची जाती हैं, सरहदें बनाई जाती हैं, है ना।
जी जी।
हमारे बहुत सारे संसाधन इसी में ख़त्म हो जाते हैं कि हम एक दूसरों के साथ लड़ते रहें। तो ये बात मेरे जहन में लंबे समय से है और मेरे क्यों लाखों लोगों के, करोड़ों लोगों के जहन में ये बात है और लोग इस बात को अलग अलग तरह से कहते हैं, तो मैं अपने तरीके से उसको कविता में कहता हूँ।
हम्म। जी। जी।
तो इसलिए इसी शीर्षक का ये संग्रह था कि आ, आ, कोई लकीर सच नहीं होती।
जी जी। जी।
तो इसी में से मैं कोई कविता आपको पढ़कर सुना दूँ?
जी बिल्कुल बिल्कुल।
ठीक है। अपने काम से, यानी कि जिस तरह का वैज्ञानिक शोध मैं करता रहा हूँ उससे भी प्रेरित रही हैं, तो उस तरह की एक कविता मैं आपको सुनाता हूँ।
जी जी। जी।
यह है गलत बटन।
गलत बटन।
बटन बटन मतलब शर्ट का बटन नहीं, कीबोर्ड का बटन है ना, गलत बटन।
अच्छा, कीबोर्ड, ओके, गलत बटन। जी।
ये गद्य कविता है। जो मुक्त छंद की कविता होती है उसमें एक लय बनाने की कोशिश होती है।
गद्य कविता।
गद्य कविता में लय की कोशिश नहीं होती, लय विचारों का होता है, ख्यालों का होता है।
अच्छा, ओके,
हाँ? गलत बटन। पल में सब गायब, फिर लिखो तो प्रेम वह नहीं होता, संतुलित स्याह सा हो जाता है, उसमें पहले कभी न दिखे घाव पकने का डर समाया होता है।
हम्म हम्म।
आप किसी को मेल भेज रहे हैं, आप कुछ लिखना चाह रहे थे और आपने कीबोर्ड में गलत बटन दबा दिया और सारा उड़ गया।
जी जी।
आप दोबारा उसको लिखना चाहते हैं तो वो बात नहीं लिख पाते जो आपने पहले लिखी होती है ना।
नहीं लिख पाते।
पल में सब गायब, फिर लिखो तो प्रेम वह नहीं होता, संतुलित स्याह सा हो जाता है, उसमें पहले कभी न दिखे घाव पकने का डर समाया होता है। अत्याचारी ता जिंदगी इस फेर में रहते हैं कि उनके अतीत ऐसे बटन दबाकर उड़ा दिए जाएं।
<laughs> हम्म
अड़ियल ट्रांजिस्टर्स में हत्याएं, लूट, बलात्कार यूं जम जाते हैं कि कोई उन्हें उड़ा नहीं सकता।
हम्म हम्म।
ट्रांजिस्टर जो होता है ना, वो कंप्यूटर का बेसिक, जो हार्डवेयर में जो बेसिक यूनिट है वो ट्रांजिस्टर है।
जी जी।
तो जिस तरह के कंप्यूटर हम इस्तेमाल करते हैं उसमें इन दिनों अरबों ट्रांजिस्टर होते हैं छोटे से चिप में, अरबों अरबों ट्रिलियंस ऑफ ट्रांजिस्टर्स छोटे छोटे होते हैं जो हम आंखों से नहीं देख सकते, इस तरह के।
जी जी। हम्म। जी जी। अरबों, ओके। हम्म हम्म। ओके।
अत्याचारी ताजिंदगी इस फेर में रहते हैं कि उनके अतीत ऐसे बटन दबाकर उड़ा दिए जाएं।
हम्म
अड़ियल ट्रांजिस्टर्स में हत्याएं, लूट, बलात्कार यूं जम जाते हैं कि कोई उन्हें उड़ा नहीं सकता। किंवदंती है कि तोड़ जला देने पर भी ये जीवत जीवंत रहते हैं। वे रातों में कांपते, घबराते, सीनों के भार तले सपने में छिपते हैं। हर सुबह उन्हें यकीन नहीं होता कि वाकई सुबह हुई है।
रेंगते हुए खिड़कियों पर आकर झांक झांक कर देखते हैं कि भीड़ उन फाइलों के हवाले से बगीचे का घास तो नहीं उखाड़ रही।
हम्म।
भीड़ के हाथ अगर वो सारी फाइलें आ जाएं जिसमें सारा इतिहास लिखा हुआ है कि किसने क्या जुल्म किए हैं, तो भीड़ तो धावा बोलेगी ना।
जी जी। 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 जी।
कभी हम तुम खो बैठते हैं मेहनत से संजोए प्यार के पल।
वाह।
रोओं से भी कम चौड़ाई के ट्रांजिस्टर्स वायलिन पर शोक गीत गाते हैं। जो ट्रांजिस्टर्स होते हैं ना, हमारे रोओं से भी छोटे होते हैं, हम देख नहीं पाते उनको, इतने छोटे होते हैं।
जी जी। हम्म। जी। हम्म।
रोओं से भी कम चौड़ाई के ट्रांजिस्टर्स वायलिन पर शोक गीत गाते हैं। धीरे धीरे फिर से हम रोपते हैं छुअन चुंबन आदि तंतु।
हम्म।
हमारे लिए हर सुबह नई बनकर आती है।
जी।
कभी खोए हुए पलों को याद कर हम लजाते हुए एक दूसरे को देखते हैं, फिर हम निकल पड़ते हैं सपने बुनते हुए।
जी। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। ये इसमें मैं आपको पूछना चाहूँगी, आपने अभी कहा गद्य कविता, तो गद्य कविता और पद्य कविता में क्या अंतर होता है?
देखिए, कविता की अगर परंपरा आप देखें, सब कुछ शुरुआत तो वहीं से होती है, वाल्मीकि से, होमर से, फिरदौस से, शायरी तो वहीं से शुरुआत होती है।
जी। हाँ। जी। हम्म हम्म हम्म।
पर एक विधा में रहते हुए भी वहाँ से अलग अलग नई विधाएं निकली हैं।
जी।
तो पश्चिम में मुक्त छंद की विधा पनपी।
हम्म हम्म।
मुक्त छंद के बहुत बड़े कवि वॉल्ट विटमैन हुए, उसके बाद यूरोप में दूसरे कई शायर हुए। हमारे यहाँ पश्चिम से ये नई विधाएं आई, है ना।
जी जी जी।
तो हमारे यहाँ मुक्त छंद की कविता पिछली सदी में लोगों ने लिखना शुरू किया।
हम्म
तो मुक्त छंद में मात्राएं नहीं होती उस तरह जैसे कि दोहा, चौपाई वगैरह में, जैसे हम बचपन में पढ़ते थे जयशंकर प्रसाद की कविता हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, है ना, ये स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती।
जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो ये जो लय है ये मात्राओं में बंधी हुई लय है।
जी।
या मान लीजिए कबीर के दोहे हैं, गुरु गोविंद दो खड़े काके लागू पाए, तो ये तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह जो मात्राएं होती हैं, मुक्त छंद में इन मात्राओं का बंधन नहीं होता।
हम्म। जी। अकेला
या गज़ल में जिस तरह रदीफ काफिया होता है, है ना, तो आ, मतलब उस तरह के बंधन मुक्त छंद में नहीं होते।
अच्छा। अच्छा।
खुली नज़म इसको हिंदुस्तानी ज़बान में हम कहते हैं।
अच्छा। अच्छा।
तो ये हुआ मुक्त छंद। पर मुक्त छंद में भी एक लय की कोशिश होती है, पर लय के भी बंधन से अलग हटकर कुछ दार्शनिक बातें कहना, कुछ ऐसी बातें कहना जो हमारी बेचैनी को किसी और के साथ साझा कर पाए, ये गद्य कविता की कोशिश होती है।
ओके। जी।
जो प्रोज है, जिसको आप कहानी की तरह भी पढ़ सकते हैं।
ओके। जी। हम्म हम्म।
अक्सर मेरी कई कविताओं में मैंने शीर्षक कहानी रखा है, क्योंकि वो कहानी की तरह है।
अच्छा। जी।
मेरी आ, कुछ गद्य कविताओं को इकट्ठा करके मैंने एक छोटा सा उपन्यास जैसा बनाया है खंडहर शीर्षक से।
हम्म। अच्छा।
तो आ, पर वो है कविता, क्योंकि उसको आप अगर एक आम उपन्यास की तरह पढ़ें तो आपको वो उपन्यास नहीं लगेगा, या आम कहानी की तरह पढ़ें।
हम्म।
अब जैसे इस कविता को मैंने अभी पढ़ा, गलत बटन, इसमें कोई लय बनाने की कोशिश नहीं थी।
जी जी। हाँ। हम्म।
पर उम्मीद है कि आपने देखा होगा कि इसमें एक ऐसा तनाव है जो काव्यात्मक है, जिसमें ऐसी बेचैनी है जो कविताओं में होती है, जिसको पढ़ते हुए पाठक बेचैन होते हैं।
जी। जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी।
इसको आप रट नहीं सकते, याद नहीं कर सकते।
जी, जी, जी।
जैसे जो छंद की कविता होती है उसको हम रट सकते हैं, वो हमारे जहन में रह जाती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो ये फ़र्क है गद्य कविता और दूसरी कविताओं में।
अच्छा, इसमें आपने मात्राओं का भी बोला है कि कविताएं में मा, मात्राएं, तो ये उसमें बंधन होता है कि इतनी मात्राएं रहनी चाहिए, ऐसा कुछ रहता है क्या?
छंदबद्ध कविता में मात्राएं होती नहीं, बिल्कुल बंधन तो होता है। रदीफ काफिया अगर नहीं हो तो अब जैसे हमारे जैसे लोग गज़ल लिखने से डरते हैं क्योंकि हालांकि मैंने लिखी है गज़लें, मेरी ये गज़ल गाई भी गई है और यूट्यूब पर भी है, पर हम लोग डरते हैं इसलिए क्योंकि उसके लिए एक अलग किस्म की साधना चाहिए, उसका उसके लिए जो स्किल है वो बिल्कुल अलग किस्म का स्किल है।
अच्छा। जी। अच्छा। अच्छा। ओके। जी।
और इस तरह की जो बात जो हम कह रहे हैं इसके लिए भी आपको बहुत सोचना पड़ता है, काम करना पड़ता है, मेहनत करनी पड़ती है, पर ये एक अलग स्किल है।
ओके। हम्म, हम्म। जी। जी।
तो छंद और या आप बहर कह लें, उस वो जो स्किल है वो एक अलग स्किल है और आम लोगों को वो ज़्यादा पसंद आता है क्योंकि उसमें सुर है, उसमें सुर है तो आप गा सकते हैं, तरन्नुम में गा सकते हैं, तो लोगों के जहन में बड़ी आसानी से रह जाता है, तो इसलिए वो आम लोगों को ज़्यादा पसंद आता है।
जी। जी। जी, जी।
पर जो दूसरे किस्म की कविता है, अ, अगर कोई कहे कि ये आम लोगों के लिए नहीं है तो कोई बात नहीं, हम सर झुकाकर इस बात को मान सकते हैं, पर ये अपने अपने ख्याल हैं।
हाँ। जी। हम्म,
हमारे जैसे लोग चाहते हैं कि आम लोग इन चीज़ों को पढ़ें, जानें, और कई संस्कृतियों में जैसे बांग्ला भाषी जो लोग हैं, स्कूल के बच्चे भी ऐसी कविताएं पढ़ते हैं।
जी। जी, जी।
हिंदी में ऐसी संस्कृति बहुत बड़े पैमाने पर पनपी नहीं है, पर कुछ हलकों में आपको दिखेगा कि कहीं-कहीं ऐसी संस्कृति है।
जी।
तो ऐसा अलग-अलग है हर जगह। हाँ।
हम्म। दर्शकों, हम अभी लौटते हैं कुछ समय के बाद और हम फिर से अपना फिर से वार्तालाप अपनी चालू रखेंगे Laltu जी से। मिलते हैं एक छोटे से अंतराल के बाद। आपकी एक कविता है पेड़ों को गर्मी क्यों नहीं लगती, क्या आप उसकी कविता साझा करेंगे हमारे साथ?
हाँ बिल्कुल, अच्छा है कि ये कविता हम पढ़ें क्योंकि कहीं लोगों को ये ना लगे कि मैं सिर्फ गंभीर बातें ही लिखता रहता हूँ।
जी। जी।
ये बच्चों के लिए लिखी गई कविता है, बड़ी आसान सी है।
जी।
पेड़ों को गर्मी नहीं लगती क्या? पेड़ों को गर्मी नहीं लगती क्या? मैं घर में था, बिजली गई तो घर से भागा, दफ्तर आया, वहाँ कौन बना सुभागा।
हम्म,
छुट्टी के दिन इधर भी गर्मी उधर भी गर्मी, और खिड़की के बाहर पेड़ खड़े यूं सहज धर्मी। कोई न भेद जात पात का, बरगद अशोक नीम वगैरह, बड़े मज़े से सभी देख रहे, गर्मी में मेरा यूं रोना।
हम्म, जी। जी।
सूख सूख पत्ते पीले हो जाएंगे, पर इसी बात से खुश कि जल्दी हम गीले हो जाएंगे।
हम्म।
मुझे न मिलता चैन, परेशान दिन बेचैन रैन, ये गर्मी कब जाएगी, कब ठंडी हवाएं आएंगी।
हम्म। जी। जी।
झल्लाता हूँ देख देख पेड़ों को गर्मी नहीं लगती क्या।
वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। इसी उसमें मैं किसको क्या सलाह दूं, मैं किसको क्या सलाह दूं, ये इनकी
सलाह दूं, हाँ, इसी संग्रह की एक और कविता है। ये जो मेरा संग्रह है यह है नहा कर नहीं लौटा है बुद्ध।
जी। नहा कर नहीं लौटा है बुद्ध, ये कविता संग्रह से ये कविता पढ़ रहे हैं Laltu जी।
बुद्ध जी, हाँ।
आपके कविता संग्रह का नाम कैसा है, नहा कर नहीं लौटा बुद्ध, ऐसा नाम कौन रखता है? <laughs> नहीं, I mean सोचो, नहा कर नहीं लौटा है बुद्ध, I mean
<laughs> हाँ, मैंने बचपन में ये कहानी सुनी थी कि जब सिद्धार्थ जब बोध गया गए, जब वो गौतम मतलब सिद्धार्थ या गौतम जब वो बुद्ध बने तो वो तपस्या कर रहे थे बरगद के पेड़ के नीचे।
जी। जी।
फिर वहाँ सुजाता आई खीर की थाली लेकर, तो बुद्ध नहाने गए तालाब में, फिर नहा कर आए, तब वो बुद्ध बने।
जी।
ऐसा मतलब कोई कहानी पता नहीं मैंने ठीक सुनी या गलत सुनी जो भी, तो वो जो है एक छवि जो है जहन में थी, तो इसलिए वहाँ से ये शीर्षक है।
जी। जी।
हालांकि वो महानगर में बचपन कविता में है वो।
अच्छा। जी जी।
खैर, यह है मैं किसको क्या सलाह दूं।
जी।
मैं किसको क्या सलाह दूं कि समस्याएं सुलझती कैसे हैं। मैं खुद को ही नहीं समझ पाया, मैं खुद को ही नहीं समझा पाया कि आदमी को आदमी कहलाने के लिए अक्सर चढ़ना पड़ता है पहाड़।
जी।
ऊंचाई से कुछ न कहने पर भी लोग सुन लेते हैं क्योंकि दिख जाती है आवाज़।
जी।
नीचे रहकर इंतज़ार करना पड़ता है कि भट्टियों की दीवारें फट जाएं, विस्फोट की लपटें दिखती हैं तब आदमी की आवाज़ के साथ।
जी। जी। जी।
मैं ज़मीं पर खड़ा आदमी आदमी को पहचानने की मुहिम में सबको शामिल करने निकला हूँ।
जी।
खुली ट्रेन है चलती चली, धीरे से या छलांग लगाकर तरीके हैं कई चढ़ने के। मैं तो फिलहाल कविताएं लिखता हूँ।
अरे वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। इसी श्रृंखला में आपकी है ईश्वर से एक सुंदर आदमी या औरत, ईश्वर एक सुंदर आदमी या औरत।
हाँ हाँ हाँ, ये ज़रा सी अलग किस्म की एक है कविता। ईश्वर एक सुंदर आदमी या औरत।
हाँ।
धरती पर दौड़े हैं कभी अतिकाय भयावह जंतु, मानव ने जन्म लेते ही पाई हिंस्र अनुदार धरती। बहती हवाएं तो अंदेशा होता किसी अलौकिक ध्वंस लीला का, थमती हवाएं तो डर होता कि कोई खूंखार पल आने को है।
जाने कब से हवाएं बही हैं उखाड़ती गांव शहर जंगलात, सोचने पर लगता है दुखों का लावा बहा हमेशा ही प्रबल से प्रबलतर सुखदाई नदियों की तुलना में। समुद्र ने निगला कई बार अनगिनत प्राणियों को बिना जात पात की परवाह किए।
हम्म। हम्म, हम्म।
इस तरह मानव ने गढ़ी अलौकिक गाथाएं। सृष्टि के पहले पल से आज तक को समझने में लाचार ख्याल बने शब्द सुंदर अद्भुत कल्पनाओं के नाद नृत्य नाटकों में दुख और आतंक से कभी जूझता कभी छिपता मानव। कहना मुश्किल है कि ठीक कब किसने सोचा कि भय से भी मिलता है लाभ, बशर्ते अपने भय को छिपा सकें दूसरों का भय बढ़ाने में।
जी।
इस तरह बनते चले देव देवियां। जिसको जहां ये रहस्य समझ में आया, गढ़ा उसने एक और नया ईश्वर। पानी, पत्थर, पहाड़, हर कुछ तब्दील हुआ आतंकमय अलौकिक सपनों में। हारता हुआ आदमी उठता रहा, लगातार लड़ता रहा आतंक के खिलाफ, और समानता समांतर गढ़ी गई प्रेम कथाएं, रचनाएं जिनमें ईश्वर बना एक कमजोर प्रेमी, सशरीरी या अशरीरी कैसा भी।
जी। जी।
जवानी में दुनिया बदलने की कोशिश में थक चुके प्रबुद्ध जन कई उम्र दराज होते ही कहने लगे कि जगह चाहिए इन कथाओं को महज कथाओं की तरह, और गायब नहीं हुई आतंक फैलाने की भयंकर कोशिशें।
जी।
कब तक हम बचा सकते हैं खुद को थकने से? कब तक झूमते हुए किसी सूफी की दरगाह पर याद रख सकते हैं कि यह उल्लास महज कथा नहीं, एक विद्रोह है और हम उसमें शामिल हैं।
जी।
ये एक लंबा सफ़र है जिसमें धरती हमें जगह देती है अपने विशाल सीने में, जब बच्चों को सुनाते हैं हम तारों नक्षत्रों की सच्ची कहानियाँ, जो यंत्रों के जादू नहीं, हमारे तय किए खेलों और गणित की अनोखी जादुई सी लगती, पर सच में कविताओं से हमें मिलती हैं।
हम्म, हम्म। जी।
और बड़ों से कहते हैं हम कि झूमते रहो, मुनाफाखोरों की जंगों और नफरत के खिलाफ बनाते रहो चित्र जिनमें ईश्वर है एक सुंदर आदमी या औरत, वैसी ही चाहतों के धागे बुनता जैसी आपस में हमारी आपस में जुड़ी उंगलियों में स्पंदित है।
हम्म, हम्म। हम्म। वाह, बहुत खूब, बहुत खूब।
ये ज़रा मुश्किल सी कविता है, पर ऐसी कविताएं भी पढ़ी जानी चाहिए, दर्शकों को सुननी चाहिए ऐसी कविताएं।
हाँ। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल। आप बाल साहित्य भी लिखते आए हैं। आज के परिवेश में देखते हैं कि तो बच्चे आजकल फ़ोन पे, लैपटॉप पे रहते हैं, अधिकांश समय अपना उसी पे बिताते हैं, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, ये तो है ही, खास तौर से भारतीय भाषाओं को लेकर ये बड़ी चिंता का विषय है।
जी।
कुछ भारतीय भाषाओं में जैसे बांग्ला, मलयालम, पंजाबी में कुछ हद तक हुआ है।
जी।
बच्चों के लिए बहुत अच्छा साहित्य है, पर पर तेलुगु, हिंदी ऐसी भाषाओं में बच्चों का साहित्य उस तरह का है नहीं जैसा कि अंग्रेज़ी में है।
हम्म। जी।
और उसकी वजह से क्या हुआ है कि बच्चे आ, हिंदी या तेलुगु किताबें पढ़ना पसंद नहीं करते। ये बहुत बड़ी समस्या है क्योंकि आ, हमारा जो संज्ञान का जो तरीका है, यानी कॉग्निशन जिसको हम कहते हैं, हम कुदरत को जिस तरह से समझते हैं, वो जो प्रक्रियाएं हमारे जहन में होती हैं, जो जो प्रोसेसेस होती हैं हमारे जहन में, वो अपनी मातृभाषा में होती हैं।
जी। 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 हम्म।
और ये कोई आग्रह नहीं है, ऐसा नहीं है कि चूंकि मैं हिंदी में लिख रहा हूँ इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ, मैं अंग्रेज़ी में भी लिख सकता हूँ, हो सकता है कि बेहतर लिख सकता हूँ।
जी। जी। हम्म।
मैं इसलिए नहीं कह रहा कि मुझे कोई भक्ति है अपनी भाषा के प्रति या कोई प्रेम है अलग सा, ऐसा कुछ नहीं।
जी। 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 जी।
मैं बहुत अंग्रेज़ी पढ़ता हूँ, सारे दिन अंग्रेज़ी में काम करता हूँ।
जी।
ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि विज्ञान से हमें ये समझ मिली है और पिछले 200 सालों में जो भाषाविद हैं, जो लिंग्विस्टिक्स की जो डिसिप्लिन है, उसमें जो विद्वान हैं वो ये बार बार ये बात हमें कह रहे हैं कि मादरी ज़बान में जो तालीम दी जाती है वही सबसे बेहतरीन तरीका है कुदरत को समझने का।
हम्म। जी। जी। जी।
और अगर आप दूसरी ज़बान सीखना भी चाहते हैं, अगर आप अंग्रेज़ी सीखना भी चाहते हैं, पहले आपको अपनी ज़बान में महारत पानी होगी।
जी। करेक्ट।
अगर आप तेलुगु, हिंदी, उर्दू जो भी आप जानते हैं, अगर उसमें आपकी महारत है तो आप अंग्रेज़ी बेहतर सीख पाएंगे।
जी। जी।
हाँ? तो इसलिए ये बहुत चिंता का विषय है कि हमारे बच्चे, चूँकि उनके लिए कम लिखा जा रहा है और हिंदी में तो बहुत बड़ी समस्या रही है।
जी।
हाल में कुछ अच्छी पत्रिकाएं हैं, भोपाल से दो पत्रिकाएं आती हैं, चकमक और आ, साइकिल नाम की।
ओके।
पहले जो पत्रिकाएं आती थी इतनी अच्छी नहीं थी, वो कमर्शियल थी और उनका स्तर अच्छा नहीं था।
हम्म। जी।
तो अब अच्छी बेहतरीन पत्रिकाएं आ रही हैं हिंदी में। मुझे तेलुगु का पता नहीं है कि तेलुगु का माहौल अभी कैसा है बच्चों के लिए, आ, पर ये आ, मैं बार बार ये बात कहूँगा कि मुझे बड़ी फ़िक्र है कि हमारे आ, जो बच्चे जब बड़े हो रहे हैं उनको लगता है कि उन्होंने अंग्रेज़ी सीख ली, पर दरअसल ये एक, एक बहुत ही गलत सोच है, क्योंकि अंग्रेज़ी हमारी ज़ुबान अभी बन नहीं पाई है, इसको अभी भी सौ दो सौ साल लगेंगे हिंदुस्तानी ज़ुबान बनने में।
जी। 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 हम्म। जी। जी।
अब अंग्रेज़ी वाले ज़बरदस्ती, क्योंकि उनके पास पावर है, तो वो ज़बरदस्ती ये कहते रहते हैं कि अंग्रेज़ी हिंदुस्तानी ज़ुबान बन गई है, पर नहीं बनी है।
जी। जी।
सच ये है कि हमारा आम आदमी अभी भी अंग्रेज़ी से बहुत दूर है और हमें और जो उसके जो रोज़ाना काम है, जो जो मेहनत मजदूरी करके जी रहे हैं, वो अंग्रेज़ी में कोई बातचीत नहीं करते, वो तो अपनी ज़बानों में बातचीत करते हैं।
हम्म। जी।
और बहुत कुछ है जो, जैसे जो बच्चा जब स्कूल आता है तो घर से बहुत कुछ सीख कर आता है, वो स्कूल में ही सारी बातें नहीं सीखता है, तो उसका सारा पूर्व ज्ञान जो है अपनी मादरी ज़बान में है।
जी। हम्म। जी। जी।
जब उसको जबरन आप दूसरी कोई भाषा थोपते हैं उसके ऊपर, केवल अंग्रेज़ी नहीं दूसरी भाषा भी, जैसे कोई आदिवासी समाज का बच्चा है और उसको ज़बरदस्ती मुख्य धारा की भाषा उस पर थोपी जाए, तो बच्चे के लिए एक बहुत बड़ा एक द्वंद्व उसके जहन में होता है, उसको उसमें तनाव पैदा होता है, वो भागना चाहता है।
जी। जी। जी।
तो सीखना जो एक कुदरती प्रक्रिया है जिसमें बच्चे को मज़ा आना चाहिए, उससे अलग हटके वो भागता है सीखने से, है ना।
जी।
तो इससे क्या होता है कि वो भरपूर इंसान नहीं बन पाएगा कभी भी।
जी, जी।
जो काबिलियत हमें कुदरत ने दी है कि हम फूल की तरह खिल सकें, एक पूरा इंसान बन पाएँ, वो नहीं बन पाता।
जी। जी। करेक्ट।
तो ये एक बड़ी समस्या है। बच्चों के लिए हम सबको लिखना चाहिए, हमें जो बच्चों के लिए किताबें अपनी ज़बानों में मौजूद हैं वो ख़रीदनी चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और जो लाइब्रेरीज़ हैं, हमारे यहाँ तो अभी भी कुछ लाइब्रेरी हैं जहाँ आप बिना कोई मतलब खर्च के आप बच्चों को ले जा सकते हैं, उनको पढ़ा सकते हैं।
जी।
तो ये कोशिश होनी चाहिए कि वो अपनी ज़बान वो पढ़ते रहें और इस तरह से वो बेहतर समझ पाएंगे चीज़ों को।
हुँ, हुँ। आजकल अ, मैं एक बात आपको और पूछना चाह रही थी। आजकल हम देखते हैं कि ऑनलाइन पे आप बहुत सारे पोर्टल्स पे देखते हैं कि आपको अगर किताब लिखनी है आप हमें संपर्क करें, हम आपको मदद करेंगे, आपको कैसे क- किताब लिखनी है। बहुत सारे ऑनलाइन पोर्टल्स हो गए हैं। तो जो अभी नए बडिंग राइटर्स हैं या साहित्यकार बनने वाले हैं, तो उनको आप क्या सुझाव देंगे? क्या ये ऑनलाइन पोर्टल्स ठीक डायरेक्शन में लेके जाएंगे उनको? वो अपनी कविता या अपना साहित्य उसके थ्रू प्रकाशन करना चाहिए उन्हें, ये कैसा रहेगा?
देखिए, टेक्नोलॉजी से तो हम बच नहीं सकते, है ना।
जी, जी।
टेक्नोलॉजी तो आ रही है और हमारे कंधों पे सवार है।
जी।
तो इसलिए मैं ये नहीं कहूँगा कि आप कोई पोर्टल अगर आपको कह रहा है कि आप आ, कैसे लिखा जाता है इसके बारे में हम बातचीत करते हैं, आप आइए और जानिए, आप मत जाएं वहाँ, ऐसा मैं नहीं कहूँगा।
जी।
पर जैसा किसी भी काम के लिए होता है, अगर आप कुशल होना चाहते हैं, अगर आप काबिलियत पाना चाहते हैं, तो अब मेहनत तो करनी पड़ेगी। केवल ऑनलाइन पोर्टल से आप उस मेयार का रचनाकार नहीं बन पाएंगे जो आप अपनी मेहनत से बन पाएंगे। आपको पढ़ना तो पड़ेगा, आपको ये जानना पड़ेगा कि जो बेहतर रचनाकार हैं उन्होंने कैसे लिखा है, उन उनकी आ, उन, उनके लेखन में अलग क्या है, उनका नज़रिया अलग क्या है, ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करनी पड़ेगी।
जी।
ठीक है, अगर हो सकता है कुछ किसी ऑनलाइन पोर्टल में कुछ सिखाते हो, मुझे तो नहीं पता, पर आ, आ, विज्ञान जैसी चीज़ें, विज्ञान जैसे विषय जो हैं वो आप ऑनलाइन पर बहुत कुछ सीख सकते हैं।
जी।
पर कला जो है ना, वो सिर्फ ऑनलाइन से नहीं सीखी जा सकती। उसके लिए संगत भी चाहिए, अपनी रुचि चाहिए और मेहनत चाहिए, बहुत मेहनत चाहिए।
हम्म।
आ, मतलब एक मायने में विज्ञान से भी ज़्यादा मेहनत चाहिए कला के क्षेत्र में आ, माहिर होने के लिए।
जी। जी।
तो इसलिए मैं तो यही कहूँगा कि ठीक है, टेक्नोलॉजी है, आप उससे परेशान ना हो, अगर उससे कोई फ़ायदा आपको होता है तो आप ज़रूर सीखिए, पर उससे अलग हटकर आपको किताबें पढ़नी चाहिए, पत्रिकाएं पढ़नी चाहिए और जो बेहतर रचनाकार हैं, जिनका नाम है, ऐसे रचनाकारों की किताबें आप पढ़िए, देखिए उन्होंने नया क्या लिखा है और नई चीज़ों से परेशान ना हों।
जी। जी। जी।
अक्सर क्या होता है कि ख़ास तौर से साहित्य को लेकर आम लोगों में क्या होता है कि जो चीज़ें बड़ी आसान हैं उन्हीं की तरफ लोग जाते हैं।
जी।
जैसे फिल्मी गीत हैं, तो कई बार फिल्मी गीतों में भी बहुत अच्छी बातें होती हैं, जैसे फैज़ के गीत हैं या साहिर लुधियानवी के गीत हैं।
जी। जी। जी।
तो ऐसा नहीं कि मैं ये नहीं कह रहा कि सब कुछ ही बकवास है फिल्मी गीतों में, पर उससे अलग हटकर ऐसी चीज़ें जो मुश्किल लगती हैं हमें, वो भी हमें पढ़नी पड़ेंगी, है ना।
जी। जी।
आपने अगर फिराक गोरखपुरी नहीं पढ़ा, आप मतलब हिंदी हिं, उर्दू हिंदुस्तानी की मैं बात कर रहा हूँ, या आपने परवीन शाकिर नहीं पढ़ा, गालिब नहीं पढ़ा, तो आप बहुत कुछ नहीं जानते हैं, आपको वो पढ़ना पड़ेगा, है ना, उसके लिए एक तैयारी करनी पड़ेगी।
जी। हुँ।
तो ख़ास तरह की मेहनत की उस ज़रूरत होती है, हम सबको होती है, हमें भी मेहनत करनी पड़ती है।
जी, जी। जी।
चाहे मेरी दस किताबें आ गई हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ती, तो वो लगातार वो मेहनत हम सबको करनी पड़ेगी।
जी, जी। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा। आज मैं अपने दर्शकों को ये बताना चाहूँगी कि हमें आज इतनी इंटरेस्टिंग बातों का जो हमें बिल्कुल पता नहीं था कि साहित्य को हमको किस तरह से अप्रोच करना है, वो हमको मालूम चला है Laltu जी से। तो मैं एक बात, nothing is impossible in this world, if you have the correct will you can do it. धन्यवाद आपका, आज आप इस कार्यक्रम में आए, अपना अमूल्य समय निकाल के, बहुत अच्छा लगा। हम चमेली परिवार की तरफ से आपका धन्यवाद देते हैं। नमस्कार।
बहुत शुक्रिया आपका। मुझे उम्मीद है कि कुछ काम की बातें मैं कर पाया हूँ। हालांकि फिर कभी मुझे मौका मिले तो मैं और ज़्यादा कविताएं पढ़ना चाहूँगा, बातचीत कम करना चाहूँगा।
जी।
बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका और यादगिरी चैनल का भी बहुत शुक्रिया।
ये एक बहुत बड़ा हमारा उपलब्धि है कि आज हमारे साथ Laltu जी थे उपस्थित, उन्होंने अपना अमूल्य समय निकाल के हमारे साथ उपस्थित थे। इनसे हमसे बात करके हमने जो नए अभी साहित्यकार बनना चाह रहे हैं या साहित्य के प्रति अपनी रुचि रखते हैं, उनको एक बहुत बड़ी सीख मिली है कि उनको अपने साहित्य के लिए आगे कैसे बढ़ना है और किस तरह से उनको अपने ओर रुझान रखना है। एक निम्न वर्ग से होते हुए भी आज एक वर्सेटाइल रहना एक बहुत बड़ी उपलब्धि है उनके लिए। तो वो एक हमारे लिए एक एग्जाम्पल है, हम सबके लिए एक उदाहरण है कि ज़िंदगी में मुश्किल कुछ भी नहीं है, ज़िंदगी में मुश्किल कुछ भी नहीं है, बस आपको करने की निष्ठा रहनी चाहिए। तो निष्ठा रखिए और लगे रहिए अपने काम पर। आप सबका मैं धन्यवाद देती हूँ। पूजा गुप्ता, चमेली की तरफ से, दूरदर्शन यादगिरी चैनल।